अरविंद केजरिवाल जी की गिरफतारी, पिछले दो साल से आम आदमी पार्टी के नेताओं और मंत्रियों का विच्छण्ट, पिछले दो साल से चल रहा ये फरजी शराब गोटाले का इन्वेस्टिगेशन, सिर्फ और सिर्फ भारतिय जनता पार्टी का एक शड्यंत्र है भारतिय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी का, दिल्ली सरकार का, दिल्ली के लोगों का काम रोकने के लिए साज़िश रच लई है और इसी लिए उन्होंने दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री को एक फरजी केस में बिना किसी सुबूत के जेल में डा दिया राउज आवन्यू कोट ने जब अर्विंद केजरिवाल जी को जमानत दी थी तो बहुत स्पष्ट तोर पर कहा और एक बार नहीं बार बार कहा कि इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट के पास अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ कोई सुबूत नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि ED इस केस में एक बायस के साथ एक्ट कर रही है ये कोट के शब्द है ये हमारे शब्द नहीं है आज राउज आवन्यू कोट के उस फैसले पर सुप्रीम कोट में भी मोहर लगा दी और अर्विंद केजरिवाल जी को ED के मुकदमे में जमानत देती लेकिन भातिय जन्ता पाटी को ये पता था उनको पता था कि राउज आवन्यू कोट से जमानत मिल गई है उनको पता था कि सुप्रीम कोट से भी जमानत मिल जाएगी इसलिए उन्होंने एक और शड्यंत्र रचा और सुप्रीम कोट में जिस दिन अर्विंद केजरिवाल जी की जमानत का केस आना था उससे पिछले दिन अपने एक और राजनेतिक हत्यार CBI से अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार करवा लिया क्यों किया गिरफतार CBI से? सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफतार करवाया कि अगर ED के केस में जमानत मिल गई तो अर्विंद केजरिवाल जी बहार आकर दस गुना स्पीड से दिनली के लोगों का काम करने लग चाएंगे और भारतिय जन्ता पार्टी का शड्यांतर रुकता नहीं है इसलिए CBI के केस में रेस्ट किया मैं आज भारतिय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहती है कि इस देश के एक के बाद एक हर न्यायाले ने आपके शड्यांतर का परदा फाश किया एक के बाद एक नियायाले ने कहा है कि अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ सुबूत नहीं है और आज एक के बाद एक हर नियायाले अर्विंद केजरिवाल जी को समानत दे रहा है मैं भार्तिय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहूंगी कि अपना घमंड खतम करिए, अपना अंकार खतम करिए और बाकी पार्टियों के खिलाफ, लोगतंत्र के खिलाफ शड्यंत्र रक्षना बंद करिए सत्य परेशान हो सकता है, लेकिन पराजित नहीं हो सकता अरविंद केजरीवाल की ये जमानत आज पूरे देश के सामने ये साफ कर देती है कि अरविंद केजरीवाल सत्य के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रही है अब मैं चाहूंगी कि संदीप जी और सौरत जी अपनी बात रखे आज माननी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो पूरे देश के लिए एक एतिहासिक फैसला है कई फैसले ऐसे होते हैं जो देश के लिए एक दिशा निर्धारन का काम करती है आज जो फैसला आया है, वो बड़ा स्पस्ट कर देती है कि जो तथा कथित शराब घोटाला भारती जनता पार्टी द्वारा जो रचित है वो पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने उसको ध़स्ट कर देता सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले इस पर स्पेशल कोर्ट, PMLA स्पेशल कोर्ट का ओर्डर आया था उस ओर्डर को पढ़ने पर किसी भी व्यक्ति के मन में ये संदे नहीं रहेगा कि भई ये केस क्या है उस ओर्डर में तीन चार चीजें बड़ी स्पस लिखे हुई है पहला कि कोई पैसे का लेंदे नहीं हुआ है दूसरा, पैसे की कहीं एक चवन्नी की बरामत नहीं हुई है तीसरा, अर्विन केजरिवाल जी का और पार्टी का दूर दूर से किसी चीज में कोई नाता ही नहीं है जब करप्शन ही नहीं है इस पे तो नाता का सवाल ही नहीं है और सबसे important चीज कि उसमें ED के intent को बड़ी बात है जब कोई एक एजेंसी अपने खोटे नियत के साथ किसी पक्ष के साथ विभार करती है तो वो बहुत गंभीर विशय हो जाता है स्पेशल कोट के बाद मुद्दा आज सुप्रीम कोट में एक बड़े प्रशन पर विचार किया जा रहा था और बड़ा प्रशन क्या था वो बड़ा प्रश्ण ये था कि क्या ये पूरे का पूरा अरेस्ट ही इल्लीगल है तो कोल्ट ने अपने तरीके से अध्यन करके इसको बड़े बेंच के पास भेजा है जो भी होगा वो देश के लिए अच्छा ही होगा दिशानेरधारन होगा आगे लेकिन कोल्ट ने इंटरिम बेल ग्रांट किया है अरविन केजरिवाल जी को अब आपको ये समझना होगा कि पीए मिल्ले में जब सारे तक्ष और साक्षों को देख कर सभी सबूत ये जो दिये है उसको एक्जास्ट करने के बाद ही ऐसे इंटरिम बेल या बेल दिये जाते है तो मेरा ये सब्मिशन है भारती जनता पार्टी से की हर कोट में आपको मूँ की खानी पड़ रही है और ये केस सिर्फ आपके द्वारा रचित एक सरकस है तो इस सरकस को बंद करिए देश का और जनता का और खास करके दिल्ली की जनता का समय व्यर्थ ना करें नरेंद्र मोदी जी ने अमिश्या जी ने और भारती जनता पार्टी ने इस देश को एक ही चीज दिया है हर विक्ति का हर कारेकाल की एक देन होती है कि भही इसने क्या दिया इसने क्या दिया इसके कारेक सब्च न नहीं सकते या उननको उनका सामना नहीं कर सकते उनको गलत तरीके से फ्रॉडूलेंड तरीके से शड्यंत्र करके जेल में डालना या उनको फसाना इसको बंद करना चाहिए देश का पहुत समय व्यस्त हो रहे हमें नई राजनीती करनी है देश को आगे लेकर जाना है हम सब मिलकर जब अच्छी राजनीती करेंगे तभी देश आगे बढ़ेगा मेरा ये फिर से की डबल बेंच जस्टिस संदीब खर्णा जस्टिस विपार करदता की बेंच ने जो सुप्रीम कोट की छुटियों से पहले अपना ओर्डर रिजर्व किया उसको आज उनमें सुनाया उसके अंदर सुप्रीम कोट के सामने ये सवाल थे कि अगर इडी प्यमले एक्ट के अंदर अंडर सेक्शन 19 अरेस्ट करती है और अंडर सेक्शन 45 कोट उसके अंदर बेल की बात सोचता है तो सेक्शन 19 के अंदर जब एडी जो एक एजनसी है वो अरेस्ट करती है तो उसका जो डिसीजन है वो सब्जेक्टिव है अब्जेक्टिव न नहीं है किस पर वो अरेस्ट कर रहे हैं और वो सेक्शन नाइंटीन बेसिकली उन अफसरों की उंपीनियन है तो अगर किसी कानून के अंदर बेल के प्रावधान इतने सक्त हैं जितने सेक्शन 45 में हैं तो उसमें कि आरेस्ट का थresh hold भी हाई होगा एसा नहीं हो सकता कि आप बात बात पर इस कर लें और भी जबैन और कि अघर कृटानों में तो उसमें मुश्किन रूद यो कर बहुत तो बेल के सिद्धान दिये हैं कि अगर बेल मिलना किसी कानून के अंदर कटिन है तो उसके अंदर अरेस्ट का थेशोल्ड भी हाई होना चाहिए सुप्रीम कोट ने नीड एन नेसेसिटी और बेल के बारे में कहा और सुप्रीम कोट ने दूसरी बात ये कही कि इस बामले में अर्विंद केजरिवाल जी करीब 90 दिन से जादा पहले ही जेल में रह चुके हैं लेहाजा उनको इंटरिम बेल दी जाए तीसरी बात सुप्रीम कोट ने कही कि अर्विंद केजरिवाल जी के उपर मुकदमा है ऐसे में मुख्यमंत्री रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं ये फैसला कोई कानून कोई कोट नहीं कर सकता ये फैसला स्वेल वही कर सकते हैं ले लेगा ऑर नकेशन जीवार कोई सीफा देना चाहिये तो है कोड बहुत ने भी यही बात कही करें और अनतता सुप्रीम कोट ने भी यही बात कही कि वह मुख्यमंत्री रहेंगे या नहीं रहेंगे इसमें कोड कोई दखल नहीं कर सकता हैं ये बात आपके सामने रखी हूं मैं अपनी तरफ से उन सभी लोगों को बदाई देना चाहता हूं जो इस केंद्र सरकार के अत्याचार से पिछले कई सालों से लड़ रहे हैं और खास तौर पे पीए मेले के कारण उनके उपर अलग-अलग मौकों पे अत्याचार किया जा रहा है कि मैं यह समस्ता हूं जुडीशरी भी आपके समाज का ही एक रिफ्लेक्शन होता है आज पूरे देश में इस बाद की चर्चा है कि जिसको चाहे भारतिये जनता पार्टी की केंदर सरकार मुकदमों केंदर फसाती है मुकदमों में फसाने के बाद अपने राजनितिक प्रतिदुन्वियों को जेल में डाला जाता है जेल में डालके उनके ओपर एक प्रेशर बनाया जाता है कि यदि वे भारतिये जनता पार्टी के सामने सरिंडर कर दे भारती जनता पार्टी के साथ मिल जाएं तो उनकी ओपर वो मुकदमा कमजोर कर दिया जाता है चापे भी इस तरह के से डाले जाते हैं अब ये बात लगबग साफ हो गई है नियाय लोग के सामने कि ED के मुकदमे सिर्फ और सिर्फ राजनितिक द्वेश की भावना से और उनको आम प्रिष्ट करके भारती जनता पार्टी में लाने की भावना से केंदर सरकार लगा रही है तो कोट्स इस चीज़ को रिफ्लेट कर रहे हैं इसी शिंखला में एमन सुरैन जी की बेल जो है हाई कोट से हुई अर्विंद के जीवाजी की बेल तो लोग कोट से ही हो गई थी आप देख सकते हैं मगर जिस तरीके से एडी रातो राथ भागी हाई कोट के जज़ साहब ने बिना हाई कोट का फैसला आये ये इतियास में पहली बार हुआ है कि उसको यही नहीं मालूं कि लोर कोट ने किस बात पर बेन दी है लोर कोट । मणिने क्या डलीले खारच की है हुस फैसली को बिना देखे अध्र कोट के eh लगा है उसके अंदर धू alo डेकिए वो तो आतिशी चाहिदें में बताया लिवार बार पहले सुप्रीम कोर्ट में इं्टरे में मिलती नहीं है यह में तो फिर अंहीं बंगें अुदूट में वह समझ में आगई थी कि अब निकलने वाले इसलिए cb.i. जो है रातो रात अरविंद के जुरीवाल के यहां गई त्याड के अंदर उनको और उनने अरश्ट किया दो दिन के लिए फॉर्मेलिटी के लिए जो है तीन दिन की उनकी जो है इंटेरोगेशन करी अब जो है यह के दिया कि इन्होंने सीवियाई ने इनको अरेश्ट कर रखा है जिर्व इसलिए कि कहीं गल्ती से अर्विंद केज जीवाल जी की बेल सुप्रीम कोर्ट में हो गई तो उनको उसके बाद भी जो है जेल में रखा जाए बट मैं यह मानता हूं PC Act जो होता है Prevention of Corruption Act जो होता है वो मोटे तोर पे CRPC से गवर्ण होता है जिसके अंदर बेल is a matter of right इस CBI की बेल के अंदर CBI को साबित करना पड़ेगा कि इनको जेल में क्यों रखना है इडियर पीमले के मामले में जो एक्यूज होता है उसको साबित करना पड़ता है कि मैं बेकसूर हूं तो इसके अंदर जो burden of proof है वो CBI के ऊपर है और मुझे रखता है CBI में तो बहुत सारे जो एक्यूज है एक्साइज के इसके अंदर उन सबको बेल मिल रखी है वो सिर्फ पीमले के अंदर जो है उनको बेल नहीं मिली थी जिसकी वएसे वो जिल में थे तो इट्स अ मैटर ओफ कि यह CBI की बेल के अंदर मामला आएगा तो हमें उमीद है उनको बेल मिलेगी और अर्विन के जिवाल जी दिल्ली के लोगों की सेवा करने वापिस जो है लोटे झाल